नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज मैं फ्रेंड्स आप लोग के साथ में कुछ ऐसे प्लांट की कटिंग शेयर करने वाली हूँ जिनको आप जनवरी के लास्ट वीक में लगा सकते हैं और इन कटिंग को लग, लगने में लगभग 10 से 15 दिन में तो लग ही जाती है और आने वाले इनकी जो फ्लावरिंग है इनसे आप इसे अभी लगाएँगे तो पंद्रह बीस दिन तो लग ही जाएँगे, लेकिन कटिंग लगे लगे इसमें कलियाँ या बड्स आना शुरू हो जाती हैं तो इनसे आप फ्लावरिंग तुरंत ले सकते हैं। साथ साथ में ये आपको लॉन्ग टाइम तक फ्लावरिंग देंगे, क्योंकि विंटर प्लांट है तो ये फ्लावरिंग आपको मई जून तक ही दे सकते हैं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिएगा, तभी आप लोग को पता चलेगा कौन कौन से प्लांट की मैं कटिंग लगानी हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक भी करना, शेयर भी करना, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं ऐसे वीडियो आप लोग के साथ में शेयर करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। तो फ्रेंड्स ये हमारा एनुअल क्राइसेंथेमम है, तो अभी इसमें कलियाँ आना शुरू हो गई हैं। कुछ जो हमारे फ्रेंड्स हैं, गार्डनर फ्रेंड्स हैं, उन्होंने तो पौधे तैयार कर लिए होंगे। सीड से इजली लग जाती है तो मैं कटिंग साइज लगाना बताऊंगी। जिन्होंने सीडलिंग नहीं करी है, कहीं भी ये पौधा दिखता है तो छोटी सी कटिंग इस तरीके से तीन या चार इंच की लेके आप इनको सैंड सॉइल में, नॉर्मल जो गार्डन सॉइल होती है ना, उसमें भी लगा देंगे तो इसलिए लग भी जाती है। तो यहाँ पे मैंने गार्डन सॉइल, थोड़ा सा सैंड सॉइल और गार्डन दोनों ऐड है। तो अभी यहाँ पे फ़िलहाल धूप नहीं निकल रही तो मिट्टी में थोड़ी सी नमी सी है, तो इस तरीके से इनकी कटिंग लगा दें। कलियाँ भी आ रही हैं लेकिन फ्रेंड्स कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ये जब विंटर सीजन होता है, धूप भी नहीं आ रही है तो आपकी कटिंग लग जाती है। फूल भी अगर कली है तो फूल भी आना शुरू हो जाती है। तो कटिंग लगभग आपको एक दो इंच, एक इंच काफ़ी होता है मिट्टी के अंदर करना। और फिर देखिएगा कुछ दिन में आपकी कटिंग लग जाएगी और इनसे आप ढेरों सारे फ्लावर भी ले सकते हैं। और नेक्स्ट हमारे यहाँ फ्रेंड्स डहेलिया का प्लांट है। डहेलिया आप लोग को पता ही है, विंटर सीजन में बहुत बिग साइज़ में खिलने वाले ये माने जाते हैं डहेलिया जो है। तो इनकी भी कटिंग हम अभी ग्रो कर सकते हैं विंटर सीजन में। वैसे ये प्लांट पूरे साल ही रहते हैं, बल्ब से ग्रो करेंगे तब भी लग जाते हैं, कटिंग से भी इसलिए ग्रो हो जाते हैं। तो हमारे कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने अभी मतलब मेरे लास्ट वीडियो में बोला था कि डहेलिया जो है वो सिंगल पेटल में आते हैं, मैंने बीज से ग्रो किया। तो फ्रेंड्स सिंगल पेटल बीज से ग्रो करने से ही आते हैं। अगर आप बल्ब वाले लगाते हैं या इस तरीके से कटिंग से कोई पौधा लगाते हैं तब आपको मल्टीपल या बिग साइज़ में फ्लावर मिलने वाले हैं। तो सीड वाले तो आपको सिंगल पेटल में ही आएंगे, बट डहेलिया जो बिग साइज़ में खिलते हैं मल्टीपल पेटल में वो बल्ब से ही लगते हैं, या फिर आप कटिंग से इस तरीके से नर्सरी में जाएंगे तो छोटे छोटे पौधे आपको कटिंग वाले मिल जाएंगे। तो देखिए आप जब भी कटिंग लगाएं तो जो बड़ी पत्तियां होती हैं इनको रिमूव ज़रूर कर दें। इससे क्या होता है कि आपकी जो कटिंग होगी हिलेगी नहीं, पत्ते बड़े रहेंगे तो कटिंग हिलने की चांस रहते हैं, और कटिंग हिलेगी तो फ्रेंड्स क्या होगा, आपकी कटिंग नहीं लगेगी, ख़राब हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने पाँच इंच की कटिंग ली थी, एक दो इंच मिट्टी के अंदर ही रहना है, आप लोग को पता है, तभी अच्छे से कटिंग तैयार होगी। कलर तो फ़िलहाल नहीं पता है, मैं नर्सरी से लाई हूँ तब से पौधा मेरा चल रहा है।
कलियाँ जब आएँगी तो आप लोग के साथ में ज़रूर मैं शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मेरे फ़िलहाल दो कटिंग लग गई है। नेक्स्ट जो हमारा फ्रेंड्स वो है ये हमारा जेरेनियम का प्लांट है और फ़िलहाल इसमें भी कोई ऐसी स्टेम्स नहीं है जिनको हम कटिंग के लिए लगा सके। बट ये छोटी सी दिख रही थी, थोड़ा सा डैमेज लग रही थी क्योंकि हो सकता है पानी वगैरह या कुछ गुड़ाई वगैरह करते टाइम पे कट के नीचे गिर गई हो तो मैं इनकी कटिंग लगाना बता दूँगी। तो ये मतलब कटिंग इनकी लग ही जाती है, छोटी बड़ी कितनी भी बड़ी भी लगा दो। तो यहाँ पे पत्तियाँ आपको पता ही बड़ी होती हैं तो कटिंग लगने में चांस थोड़े से कम रहते हैं। तो यहाँ पे मैं आ, इसी का मतलब वो गमले में ही लगा दूँगी ताकि ये लग जाए। थोड़ा सा मतलब क्या करना है कि मिट्टी में दबा के ही रखना है ताकि इनकी कटिंग जो जड़ है वो आ सके। तो ऐसे फ़िलहाल पौधों के बीच में लगाते हैं तो कटिंग जल्दी सक्सेस होती है। तो यहाँ पे जेरेनियम की भी कटिंग मैंने लगा दी है, लग जाएगी तो इसकी अपडेट मैं ज़रूर देती रहूँगी। इनकी पत्तियाँ बहुत ही खूबसूरत लगती हैं और फ्रेंड्स अजीब सी इसमें खुशबू आती रहती, थोड़ा सा अच्छा भी लगता है, बट ज़्यादा देर बैठो तो नहीं अच्छी लगती है। तो यहाँ पे जेरेनियम की कटिंग आप ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा फ्रेंड्स कलांचो का प्लांट है। तो कलांचो का प्लांट तो फ़िलहाल मैंने सारी कटिंग से ही तैयार करी है, तो मैं कटिंग इनकी भी लगाऊंगी। फ़िलहाल मेरे पास रेड का कलेक्शन कुछ ज़्यादा ही हो गया है क्योंकि रेड ही था मेरे पास लास्ट ईयर। इस बार मैंने कुछ अलग सा मतलब ऐड किया हुआ है जो कि अभी फ्ला फ्लावर नहीं है, अभी रेड में और ऑरेंज में आ रहे हैं और इसमें तो अभी कलियां ही बन रही हैं, लेकिन स्प्रिंग सीजन आते आते सब में फ्लावर आ जाएंगे क्योंकि मुझे कुछ ऐसे आसार नज़र आ रहे हैं कि इनमें फूल आने वाले हैं। तो सारी ये थोड़ा सा अलग वैरायटी, कलर का नहीं पता, खिलने के बाद ही पते चलेंगे। और इसमें भी कलियां आ रही हैं, छोटी छोटी सी बड्स दिख रही हैं। तो ये फ़िलहाल मुझे पता नहीं कौन सा कलर होने वाला है, बट जब भी ये आ, आ निकलेंगी आएंगे फूल तो मैं अपडेट ज़रूर देती रहूँगी। तो कलांचो का आपको कहीं भी इस तरीके से प्लांट्स दिखते हैं तो इनकी कटिंग आप ज़रूर लगाएंगे। ये हाइब्रिड वाले हैं, देसी वाले भी आप लगा सकते हैं कहीं भी अगर मिले तो उनको आप अपने गार्डन में ला के ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमारा बटन रोज़ है। तो सर्दियों में बहुत ही अच्छे से बटन रोज़ खिलता है। हालांकि अभी बहुत ही ज़्यादा ठंड है तो जितने भी रोज़ प्लांट है अभी बहुत कम फ्लावर कर रहे हैं, आई मीन फ्लावरिंग कर रहे हैं, बट बटन रोज़ है धीरे धीरे फ्लावर कर रहा है। एक कटिंग से लगे थे इसमें एक बार फ्लावर खिल चुके हैं, बट ये भी देख सकते हैं इसमें कली छोटी सी आ रही है और प्लांट बहुत ही हेल्दी है। इतना तो मदर प्लांट नहीं हेल्दी जितना ये वाला हेल्दी लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो कटिंग से इनको भी हम ग्रो कर सकते हैं। जब विंटर सीज़न होता है गुलाब का बेस्ट सीज़न माना जाता है, तो इस टाइम पे हम इनकी भी कटिंग लगा सकते हैं। मैंने देसी रोज़ की कटिंग लगाई है, वो भी सक्सेस हो गई है। और यहाँ पे मैंने बटन रोज़ की लगाई थी, ये भी सक्सेस हो गई है। अगर आपके पास इस तरीके से कोई रोज़ प्लांट है तो उनकी भी कटिंग आप ज़रूर लगाना, आपको ज़रूर के रिज़ल्ट अच्छा ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो हमारा प्लांट है फ्रेंड्स, ये हमारा एस्टर का प्लांट है और इसकी भी कटिंग हम अभी लगा सकते हैं।
वैसे तो दोस्तों ये लगती हैं सीड से, बट अगर आपको आपने सीडलिंग नहीं लगाई या पौधे नहीं हैं, कहीं पे दिख जाते हैं तो इनकी छोटी सी इस तरीके से कटिंग लेकर अगर लगाते हैं तो ये भी सक्सेस हो जाती है, लग भी जाती है। और स्प्रिंग सीज़न में फ्रेंड्स इनकी अच्छे से फ्लावरिंग होती है तो आप एस्टर की भी कटिंग ज़रूर लगा सकते हैं। और जो हमारा नेक्स्ट प्लांट है मैरी गोल्ड है। मैरी गोल्ड फ्रेंड्स अभी फ़िलहाल जितने भी हमारे गार्डनर फ्रेंड्स है मैरी गोल्ड जितने लोगों ने लगाया भी होगा उन सबके फ्लावर जो फ्लावर हैं वो स्पेंड हो चुके होंगे, नई, नए पौधे लगा रहे होंगे। तो यहाँ पे कटिंग अगर आप ग्रो करना चाहते हैं तो कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, कोई भी वैरायटी का हो, हाइब्रिड, देसी, जाफरी, जो भी गेंद आपके पास है इनकी भी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा पिटूनिया, पिटूनिया भी अभी बहुत अच्छे से ब्लूम हो रहा है। मेरे पास तीन या चार कलर के पिटूनियाज हैं, तो इनकी भी कटिंग हम इजीली ग्रो कर सकते हैं और छोटी सी स्टेम लेके हम लगाएंगे तो इनकी कटिंग जल्दी लग जाएगी। और अगर फ्लावर खिल चुके हों उनको आप पिंच ज़रूर कर दें, जितना ही पिंच करेंगे उतनी ही हैवी ब्लूमिंग होगी। तो आप उनकी भी कटिंग ज़रूर लगाएं अपने पिटूनिया के। आने वाले विंटर भी तो फ़िलहाल जितने भी विंटर प्लांट है फ्रेंड्स सब तो अभी सर्दियों की वजह से थोड़े से शौक में हैं, बट जैसे ही धूप निकलेगी इनमें अच्छी सी फ्लावरिंग होना शुरू हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा है सदाबहार, यानी कि प्रीविंकल विनका के नाम से जाना जाता है। इनकी भी कटिंग हम लगा सकते हैं, छोटी से छोटी कटिंग लग जाती है, सीड से भी लगती हैं और कटिंग से भी लगते हैं। तो हाइब्रिड या देसी कोई भी वैरायटी का हो तो इनकी भी कटिंग हम ग्रो कर सकते हैं इस जनवरी के लास्ट वीक में। नेक्स्ट हमारा है क्राइसेंथेमम। तो ये फ्रेंड्स मेरे गार्डन में फ़र्स्ट टाइम ये वैरायटी ऐड हुई है। अगर इनकी भी कटिंग लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल बेझिझक लगा लें, क्योंकि फ्रेंड्स कुछ नई वैरायटीज ऐसी होती हैं जो हमारे गार्डन में नहीं रहती हैं। अगर कहीं दिखे तो छोटा सा पिंचिंग करके लाके अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करें, तो नई वैरायटी ऐड हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ हमारे ऐसे प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट जिनको आप जनवरी के लास्ट वीक में इन सारे पौधों की कटिंग लगा सकते हैं और आने वाले आप जून जुलाई तक या पूरे साल भी इनसे कुछ ऐसे पौधे हैं जो साल भर फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखना। Bye bye.